हेलो, वेलकम एवरीवन. मैं Bhavana Soni, handwriting expert. आज हम बात करेंगे Graphology के बारे में। Graphology को आम भाषा में Handwriting Analysis भी कहा जाता है। मैं आज आपसे एक सवाल पूछना चाहूँगी। अगर मैं आपको एक कोरा कागज़ दूँ और कहूँ कि इस कागज़ पर आप आपके Handwriting में, आपके हस्ताक्षर में कुछ लिखिए और वो मुझे दीजिए, और आपने दिया हुआ पेपर अगर मैं बहुत सारे पेपर्स में मिक्स कर दूँ तो क्या आप आपके Handwriting का पेपर ढूंढ सकते हैं? आपका जवाब होगा ज़रूर ढूंढ सकते हैं, क्योंकि आपकी Handwriting यूनिक है। जैसे आप यूनिक हो, उसी तरह आपकी Handwriting और आपकी सिग्नेचर भी यूनिक है। हम सबकी Handwriting अलग-अलग होती है, लेकिन उसमें सिमिलरिटी हो सकती है। हमारे राइटिंग का शेप, लिखने का तरीका, उन लेटर फॉर्मेशन, साइज़, ये सारी चीज़ें अलग-अलग होती हैं। जैसे हमारी सिग्नेचर भी अलग होती है, हमारी सिग्नेचर भी किसी सिग्नेचर के साथ मैच नहीं होती है। हमारी Handwriting हमारे बॉडी लैंग्वेज की तरह होती है। जैसे हमारे चेहरे के भाव हमारे फीलिंग्स को बताते हैं, उसी तरह हमारी Handwriting हमारे व्यक्तित्व को दर्शाती है। तो आज हम बात करेंगे Handwriting के ज़रिए कैसे हम हमारे पर्सनालिटी को पहचान सकते हैं। How to know your personality from your handwriting. तो आज का हमारा फर्स्ट टॉपिक है लेटर साइज़। जैसे कि यहाँ पे मैंने दो वर्ड्स लिखे हैं। इन दोनों वर्ड्स में फर्स्ट वाला जो है, इनकी जो लेटर की साइज़ है वो बहुत छोटी है, और सेकंड जो है इनकी लेटर की साइज़ बहुत बड़ी है। साइज़ में बहुत अलग-अलग वैरायटी भी हो सकती है। हमने बेसिक के लिए टू वैरायटी, टू टाइप्स लिए हैं। तो फर्स्ट जो टाइप है, छोटी Handwriting, छोटे-छोटे लेटर्स। अगर आपके लेटर्स, आपकी राइटिंग बहुत छोटी है तो आप शर्मीले और इंट्रोवर्ट मतलब अंतर्मुखी हैं। आपका पढ़ाई में या फिर हर काम में बहुत अच्छा फोकस है।
और यदि आपकी Handwriting बहुत बड़ी या आपके जो लेटर्स हैं उनकी साइज़ बहुत बड़ी है तो आप खुले, कॉन्फिडेंट और ध्यान आकर्षित करने वाले इंसान हैं। ऐसे लोग टॉकेटिव होते हैं, उन्हें लोगों से बात करना बहुत पसंद आता है और ऐसे लोग किसी भी परिस्थिति में खुद को एडजस्ट कर लेते हैं। और सेकंड जो है हमारा पॉइंट वो है स्पेसिंग। लेटर स्पेसिंग या वर्ड स्पेसिंग। Handwriting में हमने यहाँ पे फर्स्ट जो वर्ड लिखा है उसमें सारे लेटर्स जो है वो खुले खुले हैं, सब लेटर्स प्रॉपर फॉर्मेशन उनका समझ आ रहा है। जैसे कि एच ए एन डी सब में गैप दिया हुआ है। जब आपकी राइटिंग अगर ऐसी है तो आपको हर काम आज़ादी के साथ करना पसंद है। आपका काम करने का खुद का ही एक अलग तरीका है। आपको लोगों में ज़्यादा रहना पसंद नहीं, भीड़ भाड़ में जाना आपको पसंद नहीं। और जो लोग की जो लोगों की राइटिंग इस तरह खुली होती है, वर्ड्स में स्पेस होता है, गैप होता है, ऐसे लोग कभी किसी पर जल्दी भरोसा नहीं करते। और इसी में सेकंड जो है वो है कम स्पेसिंग। मतलब कि यहाँ पे यहाँ पे भी Handwriting जो वर्ड लिखा है इस वर्ड में सारे लेटर बहुत नज़दीक नज़दीक लिखे हुए हैं। तो ऐसे लोग जो शब्दों के बीच कम गैप रखते हैं, इन्हें अकेला रहना पसंद नहीं। इन्हें दोस्तों के साथ, परिवार के साथ रहना इन बहुत पसंद है। इसीलिए इन लोगों के दोस्तों की संख्या भी बहुत ज़्यादा होती है। लेकिन जिन लोगों में गैप, अक्षरों में गैप कम होता है, ऐसे लोग लोगों में टाइम मैनेजमेंट की कमी भी देखी गई है। इन लोगों को ज़्यादा बात करना पसंद होता है, लेकिन ये लोग कभी-कभी किसी बात को लेकर बहुत कंफ्यूज्ड होते हैं। तो ये थे आज के हमारे दो टॉपिक, लेटर साइज़ और स्पेसिंग। नेक्स्ट वीडियो में हम देखने वाले हैं Handwriting स्लैंट और प्रेशर। अगर आपको Handwriting से जुड़े कोई सवाल है तो हमें ज़रूर बताइए कमेंट करके। और अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक करें और शेयर करें। Thank you.